सो हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करण, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल karan arora। आज मैं बात करूंगा एक और शानदार थीम के बारे में जो आप miui 11, माफ़ कीजिएगा miui 12 और miui 12.5 दोनों में यूज़ कर सकते हैं इसको। यह है OnePlus cyberpunk 2077 और ये बहुत ही शानदार थीम है आपके miui के डिवाइसेस के लिए। इसका एक्चुअली MTZ file का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर आप अपने डिवाइस में आप कस्टम रोम को यूज़ कर रहे हैं जिसमें आपको थर्ड पार्टी themes इंपोर्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आप इस थीम को अपने डिवाइस में ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको अपने डिवाइस में ऑलरेडी अप्लाई कर लिया, आप देख सकते हैं। इसकी लुक के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। इसका जो कंट्रोल सेंटर है उसकी यूआई बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। आप देख सकते हैं इसके सारे आइकन्स काफ़ी अच्छे तरीके से थीम्ड आपको नज़र आएंगे, सारे आइकन्स अच्छे तरीके से थीम्ड हैं। उसके साथ साथ आप यहाँ पर देखेंगे तो आपके पास सभी आइकन्स में एक प्रॉपर थीमिंग ऑप्शन देखने को मिलता है। उसके साथ साथ ब्राइटनेस का स्लाइडर जो कि साइबरपंक के स्टाइल में काफ़ी ज़बरदस्त, ऊपर टॉप पर भी आपको क्लॉक और ऊपर cyberpunk 2077 लिखा आएगा जो कि देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। ये एक्चुअली डार्क थीम है, तो अगर आप अपने डिवाइस में डार्क मोड को ऑन करा हुआ है तभी आपके डिवाइस में ये थीम इस तरह से लुक दे पाएगा। देखने में काफ़ी मस्त लगता है ये थीम, आप अपने डिवाइस में ट्राई करिए। उसके साथ साथ बात करते हैं कि इसकी कुछ और चीज़ों के बारे में। नोटिफिकेशन पैनल बिल्कुल सेम है, जो होम स्क्रीन के आइकन है काफ़ी ज़बरदस्त लगते हैं। बात करके इसकी सेटिंग्स के लुक के बारे में, जहां पर आपको काफ़ी अच्छी लुक देखने को मिलती है। साइबरपंक का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा आपके अबाउट फ़ोन में, और सभी चीज़ें आपको बिल्कुल एक येलो सा लुक देखने को मिलती है हर जगह पे, और काफ़ी ज़बरदस्त यूआई देखने को मिलती है, SRX UI। इसके जो डेवलपर्स हैं उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से इसको बनाया है। आप देखेंगे आपके जो स्विचेज़ है वो भी अच्छे तरीके से थीम्ड नज़र आएंगे। आप देखिए आपका Xiaomi device बिल्कुल एक OnePlus का साइबरपंक डिवाइस देखने को लगेगा। ऑलमोस्ट सभी चीज़ें अच्छे तरीके से थीम नज़र आती हैं, हर चीज़ में काफ़ी हाई लेवल की थीमिंग करी गई है। कुछ यूज़र्स को ये चीज़ पसंद आएगी, कुछ यूज़र्स को नहीं आएगी, हर एक के अपने प्रेफरेंसेस हैं। लेकिन देखा जाए तो इस थीम पर काफ़ी अच्छा वर्क किया गया है। ये आप देख सकते हैं इसके जो आपके मेन्यू के ऑप्शंस हैं साइड पे वो भी आपको अच्छे तरीके से एरोज़ देखने को मिलते हैं। होम स्क्रीन पर जो आपको विजेट वगैरह अच्छी देखने को मिलती है, सभी आइकन्स अच्छे देखने को मिलते हैं। बात करेंगे इसके डायलर पैड के बारे में, जो डायलर पैड है वो भी इसका काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं डायलर पैड की सभी कीज़ अच्छी लगती हैं। उसके साथ साथ जो बैक का एरो है वो भी काफ़ी अच्छा देखने को लगता है। ये कुछ कमाल की चीज़ें आपको यहाँ पर इस थीम में देखने को मिलती हैं और हर जगह पर आपको यूआई जो है मस्त ही देखने को मिलेगी। ये बिल्कुल सेम तरीके की यूआई देखने को मिलेगी। उसके अलावा अगर किसी और चीज़ की बात करेंगे तो और कहीं पर भी आपको किसी तरह की थीमिंग देखने को नहीं मिलेगी। जैसे कि आप बात करेंगे गूगल प्ले स्टोर की, तो यहाँ पर आपको कोई भी थीमिंग देखने को नहीं मिलेगी अनफॉर्चुनेटली, बट काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिलती हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप गैलरी में चलेंगे तो आपको हर जगह पर इस तरह से cyberpunk 2077 सेवन इस तरह से लिखा आएगा हर जगह पर। इसके जितने भी इनबिल्ट प्री इंस्टॉल जितने भी ऐप्स होते हैं हर जगह पर आपको इस तरह की यूआई देखने को मिलेगी। उसके साथ साथ अगर आप बात करेंगे इसके जो वॉल्यूम पैनल की, तो यहाँ पर भी आपको एक काफ़ी ज़बरदस्त यूआई देखने को मिलती है। मैं आपको एक बार दोबारा दिखा देता हूँ। ये देखिए कितनी कमाल की इसमें आपको थीमिंग देखने को मिलती है आपके वॉल्यूम पैनल में भी। तो ऑलमोस्ट सभी जगह पर काफ़ी अच्छी तरीके से थीमिंग देखने को मिल ही जाएगी। उसके साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया इसके होम स्क्रीन के आइकन्स अच्छे हैं, सभी के सभी आइकन्स थीम्ड हैं। वैसे आइकन्स अगर आपको ना भी पसंद आए तो आप उनको बड़े आराम से चेंज कर सकते हैं। आपके थीम स्टोर में जाने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ ही अगर आप यहाँ पर इंस्टॉलेशन वगैरह की यूआई की बात करेंगे तो यहाँ पर उतनी खास इंस्टॉलेशन की यूआई में चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। और यहाँ पर भी आपके पास स्विचेस वगैरह के ऑप्शन तो आपको पता लग ही चुके हैं, वही चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी देखने को मिलती हैं इस थीम के बारे में। जिसका जो होम स्क्रीन का विजेट है वो तो काफ़ी कमाल का, नॉर्मल से यूनिक है लेकिन अच्छा लगता है देखने में। बात करेंगे इसकी लॉक स्क्रीन की यूआई की, जिसमें आपको आपकी remaining battery, weather, miss call और सिम सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। होम स्क्रीन पर वॉलपेपर अच्छा देखने को मिलता है। साइड पे बिल्कुल यहाँ पर लास्ट में आपको सेटिंग्स वगैरह के फीचर्स देखने को मिलते हैं और होम स्क्रीन पे आप माफ़ कीजिएगा स्टेटस बार के जो आइकन्स है वो भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपके पास म्यूज़िक वगैरह का ऑप्शन देखने को मिलता है स्वाइप करने से। अगर आप स्वाइप लेफ्ट करें या आप स्वाइप राइट करें, दोनों जगह पर आपको इस तरह से म्यूज़िक प्ले करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और कोई कस्टमाइजेशंस के ऑप्शंस नहीं हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर बात करेंगे क्लॉक वगैरह पर क्लिक करने से, तब भी आपको कुछ ऑप्शंस देखने को नहीं मिलेंगे। सबसे बॉटम पर आपको सेटिंग्स के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, तो अगर आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास कुछ यहाँ पर सेटिंग्स के फीचर्स देखने को मिलते हैं, जहाँ पे आप इन्हें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, नेम, सिग्नेचर और सारा कुछ, जिसको मैंने ज़्यादा ट्राई नहीं करा। अगर आप चाहें तो आप इसे अपने यहाँ पर तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ये देखिए आपकी जो यूआई है यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स जिस तरह से बनाता है, तो इसकी भी यूआई को थीम करा गया और हर जगह पर ये जी ये चीज़ जो है थीम्ड आपको नज़र आएगी। आप किसी भी सब मेन्यू को ओपन करेंगे वहाँ पर आपको ये थीमिंग देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का थीम है। अगर आप उसको अपने डिवाइस में यूज़ करना है तो आप यूज़ कैसे करेंगे उसके बारे में थोड़ी सी अभी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपके डिवाइस में थर्ड पार्टी themes का सपोर्ट होना चाहिए। अगर आप थर्ड पार्टी themes का सपोर्ट आपके डिवाइस में है तभी आप इस थीम को अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको चलना पड़ेगा अपने डिवाइस के थीम स्टोर में, और यहाँ पर जैसे आप थीम स्टोर को ओपन करेंगे आपको जाना है आपके माई अकाउंट में, उसके बाद आपको जाना है थीम्स वाले ऑप्शन में। यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में दिखाएगा इंपोर्ट का ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक थीम फाइल का लिंक जो कि मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आपको उसे यहाँ पर क्लिक करके ओके कर देना है। क्योंकि ये थीम फाइल का साइज़ आपके लिए थोड़ा सा ज़्यादा होगा, फिफ्टी सिक्सटी एम बी के आसपास होगा, तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये इंपोर्ट होने में, लेकिन इंपोर्ट होने के बाद आप इसे अपने डिवाइस में अप्लाई कर सकते हैं। बस यही सब था आज के इस वीडियो में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। This is all, thanks for watching and goodbye.